ये है class ten geography chapter seven mineral and energy resources of India. ये सिक्स लेक्चर है। इसमें हम क्या पढ़ेंगे? geothermal energy के बारे में और nuclear energy और बायोगैस के बारे में हम इस लेक्चर में कवर करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं geothermal energy. ये किस कैसी एनर्जी हम पढ़ रहे हैं? non conventional energy, ठीक है। इसके जो पहला लेक्चर था वो भी क्या था? non conventional energy का था, नॉन कन्वेंशनल रिसोर्स का था। उसमें solar energy, wind energy, tidal energy के बारे में हम पढ़े हैं। geothermal energy kya hai? ये माउंटेनियस रीजन और वॉल्केनिक रीजन में ये एनर्जी बनाई जाती है। मीन्स ये एनर्जी को, इस एनर्जी को यूज़ किया जाता है। किस एरिया में ये एनर्जी बनती है? माउंटेनियस रीजन पर और वॉल्केनिक रीजन पर। जैसे सन एनर्जी थी तो हम सन एनर्जी किससे ले रहे थे? सन से ले रहे थे। विंड एनर्जी, जो विंड की हेल्प से जो एनर्जी बन रही है वो विंड एनर्जी थी। जो टाइड की हेल्प से वो टाइडल एनर्जी, और geothermal energy जो अर्थ के अंदर से जो निकल रहा है, किसके थ्रू? गीज़र के थ्रू, इन सब के थ्रू जब निकल रहा है स्टीम, उससे क्या बन रहा है? geothermal energy. जियो मतलब क्या है? अर्थ है, ठीक है। और थर्मल एनर्जी मीन्स जो एनर्जी जनरेट की जा रही है। माउंटेनियस और वॉल्केनिक रीजन में geothermal energy प्रोड्यूस होती है। कैसे? गीज़र और सुपर हीटेड स्टीम से। गीज़र क्या है? जैसे माउंटेन एरिया पर, ठीक है, माउंटेन रीजन पर या जहाँ पर वॉल्केनोज हैं वहाँ पर क्या है, ये क्या है, ये वॉल्केनिक एरिया है, माउंटेनी माउंटेन रीजन है। यहाँ पर क्या है, जैसे ये होल बना हुआ है, ठीक, ये कैसे होल बन गया हुआ है, और यहाँ इस होल से क्या निकल रहा है, और ये काफ़ी अंदर तक अर्थ के, ये क्या है, ये लैंड है, और ये लैंड अर्थ के अंदर का है, ये पार्ट क्या अर्थ के अंदर का, और ये होल हो गया है, और यहाँ से अर्थ के अंदर से बाहर की तरफ क्या निकल रहा है, वाटर निकल रहा है, ठीक है, क्या निकल रहा है, वाटर टाइप ऐसे निकल रहा है, ठीक है। गीज़र में शावर टाइप से यहाँ पर वाटर तेजी से निकल रहा है अर्थ के अंदर से, ठीक है।
और सुपर हीटेड स्टीम्स, और अर्थ के अंदर क्या है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, जहाँ पर क्रस्ट है पूरा बहुत ज़्यादा हीट है अंदर, क्या कहीं कहीं पर वाटर निकल रहा और इस वाटर के साथ बहुत से मिनरल्स निकल रहे हैं, ठीक है। और जैसे कहीं पर होता है ये होल हो गया तो यहाँ से क्या निकल रहा है, स्टीम निकल रहा है, ये यहाँ से क्या निकल रहा है, इस होल से स्टीम निकल रहा है, ठीक है। और इस स्टीम से और इस गीज़र से जो वाटर निकल रहा है गर्म है, ये स्टीम कैसा है, हीटेड स्टीम है, ठीक है, मीन्स काफ़ी गर्म है ये स्टीम, जिससे क्या बनाई जाती है, geothermal energy बनाई जाती है, ठीक है। मीन्स जो अर्थ के अंदर से जो भी चीज़ें निकल रही हैं उससे एनर्जी बना लिया जाए, उससे एनर्जी प्रोवाइड हो रही है, ऐसी एनर्जी को geothermal energy कहते हैं, ठीक है। 340 hot springs sites in India. India में कितने साइट्स हैं, 340 हॉट स्प्रिंग साइट्स हैं इंडिया में, ठीक है। मतलब जहाँ से स्टीम्स निकल रहे हैं, जहाँ से 340 स्पॉट्स हैं जहाँ पर से स्टीम्स निकल रही हैं, कुछ गीज़र टाइप बना हुआ है जिससे वाटर निकल रहा है, हीटेड स्टीम निकल रहा है, ठीक। North western Himalaya and western coast, ठीक है। इंडिया में दो जगह है, कहाँ कहाँ पर, नॉर्थ वेस्टर्न हिमालय में और वेस्टर्न कोस्ट में। कहाँ पर 340 स्पॉट्स, ये कितने में आ जाता है इंडिया में, नॉर्थ वेस्ट हिमालय और वेस्टर्न कोस्ट में ही ये हॉट स्प्रिंग्स हैं। Puga valley in Ladakh, Parvati and Manikaran valley in Himachal Pradesh. Puga valley कहाँ पर है, लद्दाख में है। यहाँ पर geothermal energy बनाई जाती है, मीन्स ये हॉट स्प्रिंग्स स्पॉट है। पार्वती और मणिकरण वैली कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में है। यहाँ पर हॉट स्प्रिंग के स्पॉट्स हैं। समझ में आया ये क्या थी, ये geothermal energy है। माउंटेन रीजन पर, वॉल्केनिक रीजन पर ही ये एनर्जी मिलती है। गीजर्स के थ्रू, स्टीम के थ्रू इस एनर्जी को बनाया जाता है। समझ आया, नॉर्थ वेस्टर्न हिमालय और वेस्टर्न कोस्ट में। इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या हैं? एडवांटेजेस है क्लीन एनर्जी, मतलब जब हम इससे एनर्जी बनाते हैं, अच्छा जब हम पेट्रोलियम से एनर्जी यूज़ करते हैं तो उससे बहुत से ग्रीन हाउस गैसेस निकलती हैं, बहुत से हार्मफुल गैसेस निकलती हैं, तो वो एनवायरनमेंट के लिए हार्मफुल होता है। लेकिन जब हम geothermal energy को यूज़ करते हैं, geothermal energy यूज़ करते हैं, तब कोई भी हार्मफुल गैसेस नहीं निकलती हैं, ठीक है।
geothermal energy को हम यूज़ करेंगे, उससे एनर्जी बनाएंगे, जियोथर्मल से एनर्जी बनाएंगे तो क्या होता है, ग्रीन हाउस गैसेस नहीं निकलती हैं, एनवायरनमेंट के लिए बहुत अच्छी है। Not weather dependent, weather dependent नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? देखिए, जैसे सन एनर्जी है तो जब सन होगा, जब सन रहेगा तभी हम सन से एनर्जी ले पाएंगे। विंटर सीजन में कभी क्या होता है कि सन नहीं दिखाई देता है, धूप नहीं निकलती है, या फिर रेनी सीजन में ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा बादल होने की वजह से धूप नहीं आती है, सन की रोशनी नहीं आ पाती है, तो उससे सन एनर्जी नहीं बन पाएगी। विंड एनर्जी में, विंड एनर्जी है, अगर विंड जो है, अगर वेदर नहीं ठीक है, विंड बहुत स्लो चल रही है तो विंड एनर्जी नहीं बना पाएंगे, ठीक। लेकिन ये जो geothermal energy, इससे वेदर से कोई मतलब नहीं होता है, मतलब ये वेदर पर डिपेंडेंट नहीं होती है। ये वॉल्केनो है या वॉल्केनो है, माउंटेन रीजन पर जो भी स्प्रिंग्स हैं, ये तो जब भी मतलब ये स्टीम निकलता है तब निकलता है, इससे वेदर से कोई मतलब नहीं होता, वेदर के चेंज होने से या ना चेंज होने से इस पर इफेक्ट नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये एक एडवांटेजेस है कि वेदर कैसा भी हो हमें geothermal energy मिलेगी। मेंटेनेंस लो होता है, जो geothermal energy बनाने का जो पूरा सिस्टम है उसका जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो काफ़ी लो होता है, ठीक। डिसएडवांटेजेस क्या है? During extraction green house gases, जब ये निकलती है, जब स्टीम निकलती है, जैसे जब वॉल्केनिक इरप्शन होता है तो क्या होता है, बहुत से हार्मफुल गैसेस निकलती है। हम क्लास नाइन्थ में वॉल्केनो चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि जब वॉल्केनो इरप्शन होता है तो वॉल्केनो के साथ, वॉल्केनो के साथ बहुत से हार्मफुल गैसेस निकलती हैं, ठीक है। तो सेम वैसे ही जब ये स्टीम निकलता है अर्थ के अंदर से तो क्या हार्मफुल गैसेस निकलती हैं, ग्रीन हाउस गैसेस निकलती हैं, ठीक है। ये डिसएडवांटेज है। और अनस्टेबलाइज, अनस्टेबलाइज क्या है, मतलब जैसे जिस जगह पर geothermal energy का सिस्टम सेटअप किया गया है, पूरा मशीन जो भी सेटअप की गई है geothermal energy को बनाने के लिए, तो वो अनस्टेबलाइज है, मीन्स वो लैंड कभी भी गिर सकती है।
अच्छा, जहाँ पर जैसे वॉल्केनो रीजन पर ही ये एनर्जी बनाई जा सकती है, geothermal energy, माउंटेनियस रीजन पर ही ये एनर्जी बनाई जा सकती है। तो जहाँ पर एनर्जी बनाई सक वॉल्केनिक रीजन पर ही या माउंटेन के पास ही जहाँ पर ये स्टीम होगा उसी के पास में ही सिस्टम सेटअप किया जाएगा जहाँ से geothermal energy बनाया जा सके। अब माउंटेनियस रीजन कैसा होता है, कभी भी वहाँ से पहाड़ गिर सकते हैं, मीन्स पहाड़ से पत्थर के टुकड़े गिर सकते हैं, कभी भी वॉल्केनिक का इरप्शन बहुत ज़्यादा हो सकता है, उससे लावा, उससे मैग्मा जो है वो पूरे लैंड में फैल सकता है। मतलब कि ये है अनस्टेबलाइज है, कभी भी कोई भी लैंड गिर सकती है, समझ आया, कभी भी वो सिस्टम खराब हो सकता है। ये क्या है, ये डिसएडवांटेजेस है। समझ आया geothermal energy के बारे में, इसे नोट करिए। हम नेक्स्ट एनर्जी देखते हैं। नेक्स्ट एनर्जी है nuclear energy. Nuclear energy kya hai? जो न्यूक्लियर के फिजन या फ्यूजन से जो एनर्जी रिलीज हो रही है उसी को nuclear energy कहते हैं। nuclear energy जो रेडियो एक्टिव मिनरल्स हैं, जो रेडियो एक्टिव मटेरियल्स हैं, जब उसको निकाला जा रहा है, उससे फ्यूजन हो रहा है, फिजन हो रहा है, उससे जो एनर्जी निकल रही है वही एनर्जी क्या है, nuclear energy है। ठीक, न्यूक्लियर फिजन क्या है, जब एक एटम दो पार्ट में डिवाइड हो जाए। ठीक है, जैसे बहुत से रेडियो एक्टिव मटेरियल्स हैं जो क्या हो रहा है, उनका फ्यूजन हो रहा है, वो जब ये दोनों एटम एक, एक एटम है और वो एक एटम दो एटम में डिवाइड हो रहा है, फिर दूसरा एटम जो है वो दो एटम में डिवाइड हो रहा है, तो वही क्या है, न्यूक्लियर फिजन, जिससे जो भी मतलब जब ये टूट रहा है, दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है, इससे जो एनर्जी निकल रही है वो एनर्जी कौन सी एनर्जी है, nuclear energy है। ठीक, जो इससे एनर्जी रिलीज हो रही है उससे हम कौन सी एनर्जी बना रहे हैं, nuclear energy. न्यूक्लियर फ्यूजन में एटम्स आर फ्यूज्ड, मीन्स दो एटम है तो वो एटम बहुत ढेर सारे एटम में बन गए। ठीक है, एक एटम कई बार कई बार टूटता गया और वो बहुत ढेर सारे एटम में कन्वर्ट हो गया, और जब ये टूट रहा है तब एनर्जी निकल रही है, और ये कौन सी एनर्जी रिलीज हो रही है, nuclear energy. ठीक है, ये कौन सी एनर्जी है, nuclear energy, जो रेडियो एक्टिव मटेरियल्स से मिल रही है, कौन सी एनर्जी, nuclear energy.
रेडियो एक्टिव मटेरियल्स हैं, मिनरल्स हैं, जैसे यूरेनियम है, थोरियम है, प्लूटोनियम है, ये सब क्या हैं? ये रेडियो एक्टिव मिनरल्स हैं, मटेरियल्स हैं। ठीक, जब यूरेनियम, थोरियम या प्लूटोनियम इसको निकाला जा रहा है, इसके एटम्स जो हैं इस, उनका फ्यूजन हो रहा है या फिजन हो रहा है, इससे कौन सी एनर्जी मिल रही है हमें? nuclear energy मिल रही है। समझ आया? जैसे थोरियम, थोरियम हम, थोरियम ये कब मिलती है? जब हम मोनाजाइट, थोरियनाइट या एलानाइट की माइनिंग करते हैं। मीन्स जब हम खुदाई करके मोनाजाइट, थोरानाइट और एलानाइट को खोजते हैं और जब ये मिल जाता है तो इसी से कौन सी एनर्जी रिलीज़ होती है? थोरियम। ठीक है, थोरियम रे-, थोरियम रेडियो एक्टिव मटेरियल्स मिलता है, मिनरल मिलता है, जिससे nuclear energy रिलीज़ होती है। कहाँ पर? तमिलनाडु, झारखंड और राजस्थान में। मतलब क्या है कि जहाँ पर मोनाजाइट, थोरियनाइट और एलानाइट मिलेगा वहाँ पर थोराना-, थोरियम रेडियो एक्टिव मिनरल मिलेगा। मोनाजाइट, मोनाजाइट, मोनाजाइट सैंड में मिलता है केरला, तमिलनाडु और सीमंधरा और उड़ीसा में। ठीक, नेक्स्ट है यूरेनियम। यूरेनियम मिलता है बिहार, राजस्थान, झारखंड और कर्नाटका में। फिर है बेरिलियम। बेरिलियम मिलता है राजस्थान में, कर्नाटका, सिक्किम और कश्मीर में। समझ आया ये क्या है? रेडियो एक्टिव मिनरल्स हैं, थोरियम, मोनाजाइट, यूरेनियम, बेरिलियम। फिर है तारापुर इन महाराष्ट्र 1987। 1987 में महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में कहाँ? तारापुर में पहला power station, nuclear power station setup किया गया था। पहला इंडिया का पहला जो पावर स्टेशन था वो कहाँ पर सेटअप किया गया? तारापुर महाराष्ट्र में 1987 में। और उसका क्या नाम है? N P C I L, nuclear power corporation India limited. N P C I L का क्या है full form? Nuclear power corporation India limited. ये क्या है? ये न्यूक्लियर पावर स्टेशन है, 1987 में बना तारापुर महाराष्ट्र में। ठीक है, ये सबसे पहला था जो इंडिया में सेटअप किया गया पावर स्टेशन। फिर 1987 के बाद 2002 में इंडिया ने रशिया के साथ कुछ असाइनमेंट साइन किए।
उससे फिर दो पावर स्टेशन और बनाए गए, कहाँ पर? तमिलनाडु में। ठीक है, दो टू थाउजेंड टू में रशिया के साथ साइन करके तमिलनाडु में दो power station, nuclear power station और बनाए गए। समझ में आया? और यहाँ पर महाराष्ट्र में एक ही जगह पर, मीन्स एक स्पेसिफिक लोकेशन में ही छः पावर स्टेशन बनाए गए थे। ये क्या है? Nuclear energy. इसे नोट करिए। हम nuclear energy के बारे में कुछ और पॉइंट्स पढ़ते हैं। नेक्स्ट है nuclear energy के सेंटर्स कहाँ कहाँ पर है, means nuclear power station India में कहाँ कहाँ पर है। तारापुर महाराष्ट्र में है, ये सबसे पहला पावर स्टेशन है तारापुर महाराष्ट्र। रावत भाटा राजस्थान में है, रावत भाटा में जो पावर स्टेशन है ये कहाँ पर है? राजस्थान में। नरोरा उत्तर प्रदेश में, काकरापर गुजरात में है, कैगा कर्नाटका में है, कुंडनकुलम तमिलनाडु में है और कलपक्कम ये भी तमिलनाडु में है। ठीक है, कुंडनकुलम ये भी कहाँ पर है? तमिलनाडु में है और कलपक्कम भी तमिलनाडु में है। ये दो पावर स्टेशन है जो तमिलनाडु में है। एक कैगा कर्नाटका में है, काकरापर गुजरात में है, यहाँ भी एक है, राजस्थान में रावत भाटा है और उत्तर प्रदेश में नरोरा और महाराष्ट्र में तारापुर। इतने ही न्यूक्लियर पावर स्टेशन है इंडिया में। ठीक, यूजेस क्या है nuclear energy के? यूजेस क्या है? nuclear energy को किस जगह पर यूज़ किया जाता है? तो ये मेडिसिन फॉर कैंसर पेशेंट, जो कैं, कैंसर पेशेंट होते हैं उसके लिए, मतलब उसके ट्रीटमेंट के लिए उसकी मेडिसिन में nuclear energy का यूज़ करते हैं। डिजिटल मेडिकल, कुछ डिजिटल मेडिकल ट्रीटमेंट होने लगा है जिसमें भी, जिसमें nuclear energy का यूज़ करते हैं। आइसोटोप्स इन एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर में जो आइसोटोप्स मीन्स जो भी फार्मिंग में यूज़ किया जाता है क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए या फिर लैंड के लिए आइसोटोप्स, उसमें भी nuclear energy का यूज़ करते हैं। दूसरा है bananas and juice extraction. Bananas में nuclear energy, मतलब बनाना जब पकने लगता है या जब उसको पकाते हैं तब nuclear energy का यूज़ करते हैं। जूस एक्सट्रैक्शन, जब जूस निकालते हैं मीन्स बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ में जब जूस निकाला जाता है तो उस जूस को निकालने में nuclear energy का यूज़ करते हैं।
स्पाइसेस बिफोर पैकेजिंग, जो स्पाइसेस हैं मीन्स जो मसाले हैं, जो मसाले पैक होने से पहले उसमें nuclear energy से, अ, मतलब उसको nuclear energy दी जाती है, जिससे ये मसाले जो हैं वो काफ़ी टाइम तक ख़राब ना हो। ठीक है, मीन्स काफ़ी टाइम तक अच्छे रहे, जल्दी ख़राब ना हो, तो इसको पैकेजिंग के पहले nuclear energy स्पाइसेस में यूज़ करते हैं। एडवांटेजेस क्या है nuclear energy के? मोर एनर्जी। पहला तो ये है कि nuclear energy जब किसी चीज़ की हम माइनिंग कर रहे हैं, ठीक है, जो भी मटेरियल की माइनिंग कर रहे हैं उससे एनर्जी निकल रही है, फ्यूजन हो रहा है, न्यूक्लियर फ्यूजन, न्यूक्लियर फिजन हो रहा है, उससे जो रेडियो एक्टिव, अ, मिनरल से एनर्जी निकल रही है उससे कोई भी वेस्ट नहीं होता है। ठीक है, उससे कोई वेस्ट नहीं निकलता है। वेस्ट कब नहीं निकलता? जब हम कोई चीज़, किसी मटेरियल को, किसी मिनरल को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, उसको निकाल रहे हैं, ठीक है, उससे जो रेडियो एक्टिव मिनरल्स से जो एनर्जी निकल रही है, nuclear energy, उसमें वेस्ट नहीं होता। अगर हम पावर प्लांट में nuclear energy बनाने के लिए जो मिनरल्स हैं, मीन्स जो मटेरियल्स हैं, उसको यूज़ करके हम एनर्जी बना रहे हैं, तो उससे क्या होगा, उससे वेस्ट निकलेगा। ठीक है, और ये वेस्ट डिस्पोज नहीं होता, इसको डिस्पोज होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। समझ आया? तो अगर एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं मटेरियल्स को, उससे जब एनर्जी बनाई जा रही है, उससे जो nuclear energy है उससे वेस्ट नहीं निकलता। और ये एडवांटेजेस है। मोर एनर्जी, अगर हम इसमें क्या है जो रेडियो एक्टिव मिनरल्स हैं उसको हम थोड़े अमाउंट में, थोड़े अमाउंट में रेडियो एक्टिव मिनरल से काफ़ी ज़्यादा एनर्जी बना सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा एनर्जी रिलीज़ होती है। Limits emission of green house gases. Nuclear energy में ग्रीन हाउस गैसेस जब एक्सट्रैक्ट करते हैं रेडियो एक्टिव मटेरियल्स को, उससे जो एनर्जी निकल रही है तब ग्रीन हाउस गैसेस बहुत कम निकलते हैं। जो ग्रीन हाउस गैसेस इमिट हो रही है, इमिशन हो रहा है, वो बहुत लिटिल अमाउंट में होता है। फिर डिसएडवांटेजेस क्या है? डिसएडवांटेजेस है, पहला तो है लीकेज। अगर गलती से भी रेडियो रेडियो एक्टिव मिनरल्स जो हैं वो लीक हो गए, ये न्यूक्लियर जो मेटल्स हैं, nuclear energy, वो लीक हो गई, लीकेज हो गया, तो उससे क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हो जाएगा। फ्लोरा फौना जो भी प्रॉपर्टी है, ह्यूमन है, बहुत ज़्यादा उससे क्या हो जाएगा, डिस्ट्रक्शन हो जाएगा, जो लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, एनवायरनमेंट के लिए हार्मफुल है। जो भी प्लांट्स हैं, ट्रीज़ हैं, ह्यूमन बींग्स हैं, जितने भी एनिमल्स हैं, सबके लिए क्या है, ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। ठीक है, कौन सी, ये रेडियो एक्टिव मिनरल्स जब लीकेज हो जाता है इनका। और न्यूक्लियर वेपन्स, न्यूक्लियर वेपन्स बनाए जाते हैं, न्यूक्लियर वेपन्स बनाए जाते हैं, वो भी क्या है, वो वो भी बहुत हार्मफुल है, क्योंकि जहाँ पर ये न्यूक्लियर वेपन्स को यूज़ करते हैं, न्यूक्लियर बॉम्ब है, इसको जहाँ पर भी यूज़ कर देते हैं तो वहाँ के एरिया में क्या हो जाता है, प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय हो जाती है, एंड जो भी प्लांट्स हैं, जो एनिमल्स हैं, जो ह्यूमन बींग्स हैं, वो सब क्या हो जाते हैं, वो सब डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। और वहाँ पर काफ़ी टाइम जनरेशन, मतलब जो भी जनरेशन आगे आती है वो सारी कैसी होती है, वो डिस्ट्रक्टेड होती है। ठीक, डिस्पोजल ऑफ वेस्ट, इसका जो वेस्ट है, जब न्यूक्लियर पावर प्लांट में रेडियो एक्टिव मटेरियल को यूज़ करके एनर्जी बनाई जा रही है तो उससे जो वेस्ट निकल रहा है उसको डिस्पोज करने में बहुत ही प्रॉब्लम होती है, क्योंकि ये आसानी से डिस्पोज नहीं होता है। और ये एनर्जी पॉल्यूशन भी, मतलब इससे, इस वेस्ट से पॉल्यूशन भी होता है। nuclear energy का जो वेस्ट है, न्यूक्लियर पावर प्लांट से जो वेस्ट निकल रहा है, वो वेस्ट से पॉल्यूशन भी होता है। इसको डिस्पोज होने में, इस वेस्ट को डिस्पोज होने में बहुत टाइम लग जाता है। ठीक है, थाउजेंड ऑफ ईयर्स लग जाते हैं इसको डिस्पोज होने में। और इस वेस्ट को ऐसे ही कहीं पर भी नहीं फेंका जा सकता, इसको ऐसी जगह पर फेंकते हैं जहाँ पर ह्यूमन बींग्स बहुत कम हो, जहाँ पर जो एनिमल्स हैं या जहाँ पर ज़्यादा डिस्ट्रॉय ना हो, वहाँ पर इस वेस्ट को फेंका जाता है। ठीक है, समझ आया ये क्या है, ये nuclear energy है। इसे नोट करिए। हम नेक्स्ट एनर्जी देखते हैं। नेक्स्ट एनर्जी है biogas energy. Biogas energy क्या है? biogas energy जो ऑर्गेनिक वेस्ट से, काउ डंग से, जो डंग से और ऑर्गेनिक वेस्ट से एनर्जी को बनाया जाता है, ऐसी एनर्जी को biogas energy कहते हैं। कैसे बनाते हैं? जैसे ये क्या है? ये एक मान लीजिए ये एक टैंक है, ठीक। अब इसमें जितना भी ऑर्गेनिक वेस्ट है, जितना भी काउडंग है, इसमें क्या कर दिए, इसको फिल करते गए। अब इसको फिल किए, अब ये एकदम पैक है, ये टैंक कैसा है, एकदम पैक्ड है। ये एयर की एब्सेंस में होता है, बायोगैस बनती है एयर के एब्सेंस में, मीन्स एयर नहीं होती है यहाँ पर। ये पूरा टैंक एकदम से पैक है, इसमें सारे वेस्ट जो भी हैं उसको डाल देते हैं, जो भी डंग है उसको डाल देते हैं। अब कुछ टाइम बाद क्या होगा, इससे गैसेस रिलीज़ होने लगेंगी। जब ये फर्मेंटेशन होगा इसका, मीन्स जब ये सड़ता है, जब ये मतलब सड़ने लगता है ये वेस्ट, ऑर्गेनिक वेस्ट, तो ये क्या होता है, इससे गैसेस रिलीज़ होती हैं। कौन कौन सी? मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। गैस रिलीज़ होती है मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड, ये दो गैस रिलीज़ होने लगती हैं। फिर इसको, इस गैस को पाइप के थ्रू, इस गैस को पाइप के थ्रू किसी और टैंक में फिल कर देते हैं, ठीक है, किसी और टैंक में फिल कर देते हैं। यही क्या है, ये जो गैस रिलीज़ हुई यही गैस क्या है, बायोगैस, biogas energy. समझ आया? बायोगैस को कैसे बनाई जाती है? ऑर्गेनिक वेस्ट से और डंग से। Anaerobic fermentation, anaerobic fermentation मतलब क्या है? एन एरोबिक फर्मेंटेशन मीन्स इस ये ऑर्गेनिक वेस्ट का जो फर्मेंटेशन हो रहा है ये ऑक्सीजन के एब्सेंस में हो रहा है। यहाँ पर एयर प्रेजेंट नहीं है, ऑक्सीजन इस टैंक में बिल्कुल भी नहीं जा रही है, एयर यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं पहुँच रही है। और उसके बाद ये फर्मेंटेशन जो हो रहा है ऑर्गेनिक वेस्ट का, इससे रिलीज़ हो रही है कौन सी गैस? मीथेन गैस और कार्बन डाइऑक्साइड गैस, जिससे क्या बन रहा है, biogas energy. समझ आया? biogas energy से हम कुकिंग कर सकते हैं, लाइट चला सकते हैं, जो स्ट्रीट लाइट होती है उसको जला सकते हैं, पंप स्टार्ट कर सकते हैं, जो भी वाटर पंप है, या बहुत सी चीज़ें हम यूज़ कर सकते हैं biogas energy से। समझ आया? कुछ रूरल प्रोग्राम बनाए गए 1993-94 में। 1993-94 में कुछ गवर्नमेंट जो है वो रूरल प्रोग्राम बनाई, जिससे क्या हो कि जो गांव के लोग हैं वो भी एनर्जी ले सकें। जो अर्बन एरियाज़ थे, अर्बन एरियाज़ में गैस सिलेंडर प्रोवाइड हो जाते थे, एलपीजी है, ये सब चीज़ें, और रूरल एरियाज़ में ये सब चीज़ें नहीं पहुंच पाती थी। और गांव के लिए, मतलब जो गांव के लोग हैं, रूरल एरियाज़ में जो लोग हैं, उनके लिए थोड़ा कॉस्टली भी था।
इस वजह से वो जो भी एनर्जी के लिए यूज़ करते थे, कुकिंग के लिए यूज़ करना है, लाइटनिंग के लिए यूज़ करना है, तो क्या यूज़ करते थे? वुड का यूज़ करते थे, ठीक है। फॉरेस्ट से जो भी ट्रीज़ की वुड होती है उन सबको यूज़ करके कुकिंग करते थे, या जो भी ग्रेन्स हैं, क्रॉप्स हैं, उसका जो वेस्ट पार्ट है उसको जला करके कुकिंग करते थे चूल्हा में, ठीक है। तो ये सबको करने के लिए, मीन्स इसको ख़त्म करने के लिए रूरल प्रोग्राम बनाए गए कि बायोगैस अगर वहाँ पर पहुँचेगी तो वहाँ के जो लोग हैं वो आसानी से एनर्जी को यूज़ कर सकते हैं, लाइट उससे जला सकते हैं, ठीक है, पंप को स्टार्ट कर सकते हैं, कुकिंग कर सकते हैं, तो उससे रूरल के लोगों को हेल्प मिलेगी, उन्हें आराम होगा, ठीक है। तो कुछ प्रोग्राम बनाए गए, कौन-कौन से? N P I C, national programme on improved chulhas. मतलब क्या है, ये प्रोग्राम इसलिए बनाया गया कि जो वुमेन्स है वो चूल्हा में खाना बनाती थी, कैसे? लकड़ी को जला करके, और उसको जला करके उससे जो धुआं निकलता था वो बहुत नुकसान करता था, मीन्स हार्मफुल होता था। तो उसको ख़त्म करने के लिए क्या चलाए? N P I C. N P I C में क्या हुआ कि बायोगैस प्लांट का सेटअप किया गया और उससे बायोगैस को बायोगैस को लोगों तक, गांव के लोगों में पहुंचाया गया, रूरल एरियाज़ में, जिससे वहाँ के लोग कुकिंग कर सके, लाइट का यूज़ कर सके इसके लिए। और सेम और प्रोग्राम बनाए गए I R E P, integrated rural energy programme. ये भी एनर्जी के लिए ही था कि स्ट्रीट में, घरों में जो भी लाइट्स हैं वो सब जलाया जाए बायोगैस की हेल्प से, और जो पंप को स्टार्ट किया जाए वाटर के लिए, जो वाटर पंप है उसको भी biogas energy से यूज़ करके स्टार्ट किया जाए। बायोगैस डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये भी प्रोग्राम है बायोगैस का। N P B D, N P B D national project on biogas development, ये भी किसका है? biogas energy का ही है। रूरल प्रोग्राम बनाया गया था, रूरल एनर्जी प्रोग्राम गवर्नमेंट बनाई थी कि जिससे जो रूरल के एरिया, मतलब जो रूरल एरियाज़ हैं वहाँ के लोगों तक biogas energy आसानी से पहुँच सके। समझ आया? ये क्या था? Biogas energy. इसके एडवांटेजेस क्या हैं? एडवांटेजेस ये हैं कि ये वेस्ट से, मीन्स जो भी वेस्ट निकल रहा है उसको उसी से बायोगैस बना रहे हैं, ठीक। इससे कोई हार्मफुल गैसेस नहीं निकल रही हैं, ग्रीन हाउस गैसेस नहीं रिलीज़ हो रही है। और इससे क्या हो रहा है, इससे जो भी मतलब यूज़ करने के बाद जो बायोगैस मिली, जो एनर्जी रिलीज़ हुई, उसको यूज़ कर लिए, जो बचा हुआ वेस्ट है उसको मैन्योर की तरह लैंड में यूज़ कर, जो फार्मिंग लैंड होती है, जो एग्रीकल्चर करने के लिए जो लैंड होती है, उसमें उसको मैन्योर की तरह यूज़ करते हैं, जिससे एग्रीकल्चर की फर्टिलिटी इंक्रीज़ हो जाती है, ठीक। एग्रीकल्चर लैंड की फर्टिलिटी इंक्रीज़ हो जाती है। ये एडवांटेजेस हैं। डिसएडवांटेजेस क्या है? डिसएडवांटेजेस ये है कि बायोगैस प्लांट को, इस प्लांट के बनाने के लिए बहुत लार्ज एरिया की ज़रूरत होती है। जैसे रूरल एरियाज़ में ज़्यादा ज़रूरत होती है बायोगैस की, तो वहाँ पर बहुत लार्ज एरिया को कवर करना पड़ता है इस प्लांट को सेटअप करने के लिए। समझ आया? और, और डिसएडवांटेजेस क्या है कि इससे बहुत मतलब कभी-कभी ऐसा होता है क्योंकि ये वेस्ट है, जो भी इस टैंक में डाला गया वो क्या है, वो वेस्ट डाला गया है, वो जो भी, भी जो भी वेस्ट है, एनिमल के डंग्स हैं और जो भी वेजिटेबल के छिलके हैं या जो भी बचे हुए खाना जो बेकार है उसको, ये सब चीज़ें क्या इसमें डाल देते हैं। या जो भी जैसे क्रॉप्स है, क्रॉप क्या हुई, उसको जो ग्रेन्स है, उसके जो अनाज है उसको निकाल करके जो बचा हुआ पार्ट है उसको भी इसमें डाल देते हैं। ये सब क्या वेस्ट है, और ये वेस्ट कभी-कभी क्या बहुत बैड स्मेल देता है। तो ये क्या है, ये डिसएडवांटेजेस हैं biogas energy के। समझ आ गया biogas energy. यहाँ से मतलब non conventional energy कंप्लीट हो गया और हमारा chapter 7 mineral and energy resources of India chapter 7 भी कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम Chapter-8 स्टार्ट करेंगे। Thank you for watching this lecture.